नसीम शाह ने जैसे ही कहा कि कौन उर्वशी मैं किसी उर्वशी को नहीं जानता तो उर्वशी रोटेला जो है इनका दिवाग खराब हो गया बोला कि आरे ऐसे कैसे मैं तने खुबसूरत हो ब्रह्मार्ण की सुंद्री हूं मुझे कैसे नहीं जानता यह नसीम शाह तो इन्ह उर्वशी रोटेला ने कि जो 10-12 सकंड का जो वीडियो था नसीम शा और मेरे स्माइल वाला वो जो वीडियो था दरसल में जो सबसे ज्यादा वारल हुआ वो किसी ने एडिट करके भेजा हुआ था तो हमारी टीम ने जो है वो इस्ता स्टोरी पर लगा लिया लेकिन हम दोन अब लोग जो है उस पर मजए लेंगे तो इसमें लोगों की तो कोई गलती नहीं है अब नसीम शा ने बयान दिया है बिचारा कि मैं और वरशी रोटेला को नहीं जानता हूं तो आपको एकदम परपरा के लग गया अगर और वरवशी रोटेला के बारे में वह जानते हैं बोलते हैं उर्वशी रोटेला क्यूट है तो मैं लिख के दे रहा हूं कि उर्वशी रोटेला की टीम या फिर वो वीडियो काट के अपने इस्टाग्राम एकाउंट पे लगाई हुई होती तो बहुत एक शकीलाजमी का शेर है कि हर घड़ी चश्मे खरिदार में रहने के लिए कुछ हुनर चाहिए बाजार में रहने के लिए अब तो बदनामी का शोहरत से वो रिष्टा है कि लोग नंगे हो जाते हैं अखवार में रहने के लिए मेडम को चर्चा में रहने रहने का बहुत जादा शौक है यह चाहती है सुर्फियों में रहे थोड़ा सा है इसी वज़े से रिशपन से लड़ाई कर लिए कुछ उसके बारे बयान दे दिये फिर इदर हो गया उधर हो गया तो सुर्खियों में उर्वशी रोटेला को रहना पसंद है अटेंशन चाहिए मैडम को हर हाल में ताकि उर्फी जाविद से भी ज़्यादा इनको अटेंशन मिले राखी सावन से भी ज़्यादा इन्हें अटेंशन मिले बस अटेंशन चाहिए होता है तो ये तमाम चीज़ें होती है लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि नस्रीम शाकु पाकिस्तानी एक्टरेस के बारे में भी उसका नाम नहीं पता बंदा सही से बता तक नहीं सकता है कि ये ये माहिरा खान है ये हानी आमीर है लिटरली बंदा नहीं जान खेर उर्वशी रोटेल आज नसीम शागा वीडियो लगाया उसने कल किसी और का लगा देगा अटेंशन चाहिए मैडम को तो अटेंशन मिलता रहेगा देखिए धन्यवाद